पुरवांचल के बाहवली पुरो विदायक मुक्तार अंसारी पर आज गेंगेस्टर कोट में फैसला आया है इसी पर बात चित करने के लिए यहां तो खुद एडीजे क्रिमिनल निरस दिरवास्तो जी है मैं इसे बात करता हूं पुरा मामला क्या है जब आज मुक्तार अंसा चारी के उपर और भीम सिंख म podéis मुझे के उपर गेंगेस्टर का मुकदमा थाना हो तवी गाजीपूर ने पंजी क्रित किया गया था और उस गैंग चार्ड मेंarım कुल पांच मुकदमे दिखाए गायते जिन पांच मुकदमों के आधार पांड हुने गेंगेस्टर साभित क करने का प्रयास किया गया था विचारन नियायले में कुली 11 गवा प्रस्तुत किये गए और इनकी गवाही से संतुष्थ होकर माननी नियायले ने अभ्योजन कथानक को प्रमारित पाया और अभ्युक्त गड़ मुक्तार अंसारी और भीम सिंखो 10-10 वर्ष की सहसरम कारावास मुक्तार अंसारी एडी की कस्टडी में वीडियो कान्फरेंसिंग से प्रस्तुत किये गए और भीम सिंख भेक्तिकात रूप से उपस्तित है जो ये पांच गंदेश्टर के मामले चला है वो था जानना चाहिए हुए कौन कौन सम्मू के मामला तो कहा का था दो मामले मामला यहा एक 302 कग मुकादमा थाना कौतवाली गाजिपुर में पंजीशी खरिट रूप उसका था दो मावला बनारस थे चन्धूली का था नारस का मामले? पनारस के मामले एक ठाना चेद्गंज के अवधेश राय के हत्यावी थी ओ थे और एक ठाना काइंट वारार्सी का एक अगदमा था गाजिपुर में और एक चंदोली का था वहां भी पुलिस के साथ मुर्भेडा और उसमें काउस्टेबुल रगवंस पांडे किमृत्यू का मामला था गाजिपुर का तो एक कोटवाली में माला दुरू या वसिस्तिवारी नाम के कोई प्रेक्टिक है उनकी हत्या हुई थी तो इतना जिसे देखा एक 1996 का ये मामला था और 2022 में इसका खैसला रहा है इतना विलम गैंगेश्टर के मुकदमे में थोड़ा विवेचना लंबी होती है तो विवेचना लंबी होने के काना से 1996 के मुकदमे में 2007 में उसमें चार्सित आया और विभिन जनपदों में ये माम चलता रहा गाजीपूर प्रयाग राज बनारास और गाजीपूर में फिर चल रहा है तो इसलिए जब मुकदमे का एक जगह से दूसरे जगह पर अस्थानांत्रन होता है तो कुस्ता कुछ प्रक्रिया में भिलम होता है अभी जो गैंगेश्टर का मामला था अभी संक्या दस्थे क्यान बटा 2007 वह अभी MPA मेले कोट में विचारा था अभी जो सजा सुनाईगा यह वो मुक्तारा अंसरी पूरु से ही जेल में है इस सजा को उसमें जोडा जाएगा या फिर अलग से इसकुने दर्ट किया जाएगा अभी पूरा जजमेंट मैं नहीं परने की पार्ड़ी इसकुने जाएगा जजिशे सर्शिकार्थिवारी इडिवी भारा